हलो फ्रेंट्स शिवानी नेमा दिस्साइट और आज हम बना रहे हैं बहुत शानदार रेसिपी जो की खाने में बहुत लाजवाब लगती है और मिंटों में बन जाती है और साथी साथ मैंने यापे ली है फ्रेश लाल मिर्च दोस्तों आप यहां साबुत लाल मिर्च भी ले सकते हैं और जार में हम एड़ करेंगे लैसुन की कली तो मैंने यापे लैसुन की कली आड़ कर दी है और इसके बाद हम एड़ करेंगे इसमें लाल मिर्च एक चोटी च मसाला बनके तयार है मसाला रेडी है तो चलिए अब हम आते हैं और अलु अंगारा बनाते हैं तो अब लेना है पैन और पैन में डाला है लग बग दो बड़े चम्माच हमने तेल लेना है तो तेल के गरम होते ही हम इसमें डालेंगे आलू फ्रेंट्स मैंने आपे आलू को प और दो मिनिट बात डेखिए फार जल्टे लाओने तक हमने पकाना है तो अलु देखिए कितने च्छे अच्छे गोल्डवन ब्राउन हो चुके हैं तो अब अलग इनकाल देंगे तो मैं एक अटलग प्लेक में निकाल लेटे हूं और हमने अब जो मसाला बनाए था, लेस्वन, लाल मिर्च तो अब हम वो मसाला यहां पर एड़ करेंगे, मसाला एड़ कर देती हूं और हीट को हमने लो मीडियम र는지 हाइं, हाइं हाई ना रखें, में리 राओ के ओ Grund Math चाहिए तक करें। ऑड थे मुदूणे रखे aloo कि अब अब फुर्ण है कि न्यूमक लूह मुदू दाले मेडात की कि ऐसी तब सम्सक्राइब थ nellा मुदेनकि अब तरहें नमक कौन में नमक की मिला देंगे और एक साथ किम अलूओ तो अब बारी आती है last process की तो हमने आलू को golden brown करके रखा था तो अब इसमें जाएंगे आलू मसाले को अच्छी तरह से मिलाना है आलू को कोड करना है मसालो में और अच्छी तरह से हमने मिलाना है अब हम 2 मिनिट के लिए कवर करेंगे ताकि जो आलू है वो मसाले के अंदर अच्छे पक जाएं और अच्छा सा फ्लेवर आए तो अब हम 2 मिनिट के लिए कवर करेंगे और 2 मिनिट बार वाओ बहुत अच्छी खुझबू आ रही है friends अब हम तेस्ट को बालेंस करने के लिए इसमें थोड़ इसी शोगर डालेंगे साथी साथ इसमें हम डालेंगे निबुका रस निबुका रस ऑप्शनल है friends और अब हम एड़ करेंगे इसमें धनिया बारी कटा हुआ धनिया आलू अंगारा बनके तेयार है Friends, यह जो रेसिपी है, बहुत शान्दार रेसिपी है, ट्राइ जरूर कीजएगा, पर सबजी को, पूरी, रोटी, पराटी के साथ करव तीजेगा, या पर ऐसे ही खाएएगे ना तो बहुत टेस्टी लगते हैं, तूछ रेसिपी तो जरूर ट्राइ कीजएगा, मिलते हैं ऐसे ही शान्दा शान्दा रेसिपी के साथ नेक्स वीडियो में थैंक्स पॉर वाचिंग इस वीडियो बाबाई